नमस्कार कैसे हो मेरे दोस्तों आज के इस इंपोटन्ट वीडियो में हम बात करेंगे ब्राइट कॉम गुरूप के कुछ अहम इंपोटन्ट टॉपिक के बारे में वीडियो के इंफरमेशन आपके लिए हेलफ फुल रहेगी यदि आपके पास एस टॉक मौजुद है तो नाइट कॉम गुरूप में पिछले वन विक से नाहीं तो अपर सरकित लगती है और नाहीं तो लोर सरकित लगती है और नॉर्मल ट्रेडिंग के चलते हुए थोड़ा बहुत प्लस में क्लोज होता है या थोड़ा बहुत माइनस में तो मैं उस बात पर आपको ले जाना च जाता हूँ कि जैसे ही आप स्क्रीन में देख सकते हो एनसी ने सेबी ने जो एसम स्टेज से बाहर निकाल करके इस स्टॉक को फ्री कर दिया है सरकित लिमिट चेंज होने के लिए तो जैसे ही कुछ दिनों तक ही ऐसा सिलसिला चला रहा कर नाहीं तो अपर सरकित लगेगी और नाहीं तो लोर सरकित लगेगी और नॉर्मल ट्रेडिंग ब्राइट कॉम ग्रूप में यदि होती रहती है तो डेफिनेटली 5% से बढ़ा कर सरकित लिमिट 10% भी कर दी जा सकती है तो यह बड़ी न्यूज आने वाले वीक में हो सकती है और बड़े चैंजिस हमें पॉ आरू हम पने की कोशिश करें तो ना तो अपर सरकित लगाते है और ना यहीं तो लॉर सरकित तो ऐसे etme शायद उनकी कोशिश यहीं रहेगी कि जैसे ही अपर शरकित इस सरकित लिमिट हो उसके लगातार अपर सरकुट का सिल्सिला बीसिज् mais जारी हो सकता है तो एक यह ही टॉपिक था कि अपर सर्कुट ना लगना ओर लोह सरकुट ना लगना वह बीसिजीकी लिए बड़ा पॉजिटिव सेंटिमेंट साबित हो सकता है और ऐसे मैं यदी चैंज होती है सरकिट लिमिट तो ब्राइट कॉम ग्रूप में 50% का रिटन बहुत जल्द ही पा सकते है उमिद करते हैं आने वाले पूरे विक्के लिए कल से ही अपर सरकिट का सिलसिला शुरू हो जाएगा यह हमें उमिद दिखती है जोकि जिस तरह की कॉन्फरेंस कॉल में बात की गई थी प्रमोटर्स के तरफ से कि ब्राइट कॉम ग्रूप का फूचर ब्राइट है इस वन सेंटेंस को हम कंसिडर करते हुए ब्राइट कॉम ग्रूप का हमें बरोसा अभी भी दिख रहा है हमारा आए वीडियो आपकी information educational information के लिए है इन्वेस्टमेर करने से पहले अपनी खुद की research जरूर के जिए Thank you so much देखते हैं कल क्या pre-opening session में धमाका होता है या open होने के बाद अपर सरकित लगेगी यह हत्ता ही है Thank you so much जाहिंदे